Hello guys, this is Vinay और आप देख रहे हैं PiFi Learning. लास्ट लेक्चर के अंदर आपने पैरामैग्नेटिज्म को पढ़ा कि पैरामैग्नेटिज्म के अंदर आपका क्या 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 होता है और किस टेम्परेचर के ऊपर आपका वहाँ पे डिस्टर्बेंस क्रिएट होती है और आ, आपका सॉलिड्स के केस में क्या होता है और आपका लिक्विड और गैस के केस में क्या होता है। तो पैरामैग्नेटिक जो आपका बिहेवियर है वो आपका फेरोमैग्नेटिज्म को समझने में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहता है। तो नेक्स्ट इसके अंदर हम इसमें डिस्कस करेंगे आपका फेरोमैग्नेटिज्म, ठीक है। नेक्स्ट is ferromagnetism, ferromagnetism या फिर इसको हम बोल सकते हैं आपका फेरोमैग्नेटिक मटेरियल, ठीक है। कौन सा मटेरियल होगा आपका? फेरोमैग्नेटिक मटेरियल, ठीक है। फेरोमैग्नेटिक मटेरियल भी इसको बोलते हैं क्योंकि मटेरियल साइंस का आपका ये पार्ट है, ठीक है। तो ये आपका हो गया फेरोमैग्नेटिक मटेरियल। अब जैसे कि आपने पैरामैग्नेटिक के अंदर देखा कि पैरामैग्नेटिक के अंदर आपके क्या होते हैं, वहां पे आपके अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो यहां पे भी आपके कौन से इलेक्ट्रॉन होंगे? Unpaired electrons. तो यहां पे आपका क्या होता है, in this there are unpaired electrons. यहां पे आपके क्या रहेंगे? अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। यानी कि आपकी पेयरिंग नहीं होती, आपके अनपेयर्ड रहते हैं आपके इलेक्ट्रॉन्स को, ठीक है। ये आपने डिस्कस किया था इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के अंदर कि आपका क्या होता है और क्या आ, मतलब कैसे आपके अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स आपके रहते हैं। तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे होते हैं और यहाँ पे जो आपका आ, जैसे आपने पैरामैग्नेटिज्म के अंदर देखा था कि वहां पे आपके जो डाइपोल्स होते हैं वो बहुत ही डाइपोल मोमेंट जो आपका होता है बहुत ही वीक होता है, but in this case dipole moment is very strong. इसके केस में आपका क्या रहेगा, डाइपोल मोमेंट बहुत स्ट्रॉन्ग होता है, but dipole moment is strong, but dipole moment is strong, ठीक है। डाइपोल मोमेंट आपका क्या रहता है यहाँ पे, स्ट्रॉन्ग होता है। और यहां पे आपका क्या होगा, और यहां पे आपका होगा in this case, in this case जैसे हम लिखते हैं पीएम आपका, this is your, this is your net dipole moment, this is equal to आपका क्या होता है, PM spin plus PN orbital plus PM orbital. तो इस तरीके से आपका होता है कि आपका जो यहां से पीएम स्पिन आपका जो होगा, PM spin it is greater greater than, it is greater greater than PM orbital. ये बहुत ही ज्यादा रहता है क्योंकि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स आपके आ गए हैं, ठीक है। और इसकी वजह से हम यहां से आपका कह सकते हैं एंड पीएम जो आपका होगा net dipole moment, it is nearly spin dipole moment. ये आपका किसकी वजह से है, स्पिन डाइपोल मोमेंट की वजह से है, ठीक है। तो यहां पे आपका इस तरीके से हम कह सकते हैं। और अगर आपका पीएम स्पिन या आप आपका बोले कि जो नेट डाइपोल मोमेंट है बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, तब उस केस में आपका क्या आएगा, इन this case also यहां पे एक चीज और भी आपकी आएगी, इन this case also जो आपकी स्पॉन्टेनियस मैग्नेटाइजेशन है, स्पॉन्टेनियस मैग्नेटाइजेशन, ठीक है, मे और may not be present. Spontaneous magnetization जिसको हम बोलते हैं एमएसपी, मे और मे not be और may not be present, may not be present, ठीक है, ये आपकी हो भी सकती है प्रेजेंट और नहीं भी हो सकती है, ठीक है। और यहाँ पे जो आपका रेजिडुअल मैग्नेटिज्म है it is very strong as compare to paramagnetic material. तो यहाँ से हम लिखेंगे residual magnetism, residual magnetism is, is very strong, is very strong as compare to, as compare to किसके कंपेयर में, पैरामैग्नेटिक मटेरियल के कंपेयर में, किसके कंपेयर में, पैरामैग्नेटिक मटेरियल के कंपैरिजन में, ठीक है। आपका क्या रहेगा यहाँ पे, यहाँ पे आपका जो रेजिडुअल मैग्नेटिज्म है वो आपका क्या रहता है, स्ट्रॉन्ग होता है। तो इसका अगर हम डाइपोल आपका बनाना चाहें तो देखिए कैसे बनाएंगे, मतलब आपका अगर हम पैरामैग्नेटिक, सॉरी फेरोमैग्नेटिक मटेरियल को आपका लेते हैं इस तरीके से, जैसे हम लेते आए हैं इससे पहले, ठीक है, ऐसे ही अगर हम इसको ले लें तो ये आपका मान लीजिए क्या है, this is your ferro, paramagnetic material, ये आपका कोई भी पैरामैग्नेटिक मटेरियल है। इसके अंदर आपका होता क्या है, यहाँ पे जो आपके डाइपोल्स, डाइपोल्स होते हैं वो ग्रुप के अंदर अलाइंड होते हैं। तो यहाँ पे आपका नेक्स्ट पॉइंट लिखेंगे, dipoles are aligned, dipoles are aligned, are aligned in the form of, in the form of group, in the form of group, ठीक है। ये आपका किसकी फॉर्म में रहते हैं, ये आपके ग्रुप की फॉर्म में होते हैं, जिसको हम बोलते हैं called, which is called domain, जिसको हम बोलते हैं आपका ग्रुप को क्या, डोमेन। देखिए कैसे, जैसे इस फॉर्म में यहाँ पे आपका मान लीजिए पहले का आपका हो गया, ये सेकंड का आपका, this is for third, fourth and this is fifth. इस तरीके से आपकी क्या रहती है, अलाइनमेंट होती है, ठीक है। तो ये आपका एक ग्रुप मान लीजिए आपका हो गया, ठीक है, so this is your first group, इसको बोलते हैं डोमेन डी वन। जैसे जैसे आपके ग्रुप बनते जाएंगे वैसे वैसे उनका नाम आता जाएगा, so this is D one, ठीक है, ये डोमेन वन है आपका, पहला ग्रुप है आपका। अब दूसरा ग्रुप मान लीजिए आपका इस डायरेक्शन में है, से it is like this, ठीक है, it is like this, यहाँ पे आपका इस तरीके से है सेकेंड ग्रुप, ये आपका सेकेंड ग्रुप आपका आ गया, ठीक है, ये आपका इस तरीके से है, ये आपके इस डायरेक्शन में अलाइंड है। तो एक पर्टिकुलर ग्रुप जो आपका होता है, पर्टिकुलर जिसको डोमेन बोलते हैं, वो आपका एक पर्टिकुलर डायरेक्शन के अंदर क्या होता है, अलाइंड होता है, ठीक है। तो ये आपका इस तरीके से क्या रहेगा, अलाइंड रहेगा। इसको हम नाम दे देते हैं this is domain D two, ये आपका डोमेन कौन सा है, डी टू है आपका, ठीक है। और फिर उसके बाद में तीसरा अगर आपका कोई ग्रुप है, so this is here third group, यहाँ पे आपका मान लीजिए कोई थर्ड ग्रुप भी है, so it is like this and it is like this. Total आपके मान लीजिए पांच ग्रुप हैं, और ऐसा मैंने अभी आपको रिप्रेजेंट किया है, और ऐसा जरूरी नहीं है कि आपके सिर्फ पांच ही ग्रुप रहें, हो सकता है आपके बहुत सारे ग्रुप हों, ठीक है। तो कई बुक्स के अंदर आपको इसका एक सिंप्लीफाइड डायग्राम कुछ इस तरीके से भी मिल सकता है, जैसे इस तरीके से वो आपका ऐसे बना के देगा, यहाँ पे आपका एक ग्रुप इस डायरेक्शन में है, यहाँ पे आपका दूसरा ग्रुप इस डायरेक्शन में है, मतलब सिंगल से आपका अलाइन करके देगा, ठीक है। यहाँ पे मैंने आपको पूरा एक्सप्लेन किया किस तरीके से आपके ग्रुप अलाइंड होंगे। और यहाँ पे बुक्स के अंदर, कई बुक्स के अंदर आपको इस तरीके से भी डायग्राम मिलेगा, से it is like this, यानी कि इसका मतलब वो बताना चाह रहा है कि इस ग्रुप के जितने भी डाइपोल्स हैं वो इस डायरेक्शन में है, इस ग्रुप के आपके इस डायरेक्शन में है, यहाँ पे जो ग्रुप है इसके ऊपर की तरफ है, इस ग्रुप के अंदर आपके जितने भी डाइपोल्स हैं वो इस डायरेक्शन में अलाइंड है, ठीक है। तो सिंगल नहीं, आप पे कई सारे डाइपोल्स एक डायरेक्शन में आपके अलाइंड होते हैं, जिसको आपका बोलते हैं ग्रुप, और उस ग्रुप को हम नाम देते हैं आपका टेक्निकल में क्या, this is called domain. इसको क्या बोलते हैं आपका डोमेन। जैसे आपने लिखा this is domain D one, या फिर आप बोल सकते हैं ग्रुप वन, यहाँ पे डोमेन डी टू है, तो आ, ऐसे ही मा-, मान लीजिए यहाँ पे आपका है domain D three, so it is like this, यहाँ पे आपका इस तरीके से नीचे की तरफ, ठीक है, इस तरीके से आपके क्या है अलाइंड है, ठीक है। तो ये आपका हो गया एक और ग्रुप, इस तरीके से आपके नीचे की तरफ आपके अलाइंड है, so it is like this. तो इसका नाम आपने दे दिया, इसका नाम मान लीजिए आपने दिया डी थ्री, ठीक है, इसका नाम आपने क्या दिया, डी थ्री आपका नाम दे दिया। फिर एक ग्रुप आपका ऊपर की तरफ इस डायरेक्शन में अलाइंड है, ठीक है, आप कैसे भी डायरेक्शन इसमें से इसको समझ सकते हो, ऐसा जरूरी नहीं जैसे मैंने आपको बताया वैसे ही आप इसको समझिए, आप इसको किसी भी डायरेक्शन में समझ सकते हो, ठीक है, और बुक्स के अंदर आपका किसी भी डायरेक्शन में दिया हुआ मिल सकता है, ठीक है। तो मैंने आपको बताया कि एक जो पर्टिकुलर आपका डोमेन होगा वो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन के अंदर आपका क्या होगा, अलाइंड होगा। So this is D four, और सिमिलरली एक और ग्रुप आपका मानते हैं it is in this direction, ये आपका इस डायरेक्शन के अंदर है, ठीक है। ये आपके किसके फॉर्म में है, ये ग्रुप्स की फॉर्म में है, और इस ग्रुप को आपने नाम दिया है कौन सा, इस ग्रुप को आपने नाम दिया कौन सा, डोमेन, ठीक है। और ये डोमेन जो अभी मैं आपको बना रहा हूँ, सो this is domain, ये आपका डोमेन मान लीजिए डी फाइव है आपका, ये कौन सा डोमेन है, this is domain D five, ठीक है। इस तरीके से आपके क्या होंगे, डोमेन आपके एक पर्टिकुलर डायरेक्शन के अंदर अलाइंड होते हैं, और इस वजह से हम कहते हैं कि यहाँ पे आपका जो डाइपोल मोमेंट होता है it is strong as compare to paramagnetic material, क्योंकि वहां पे तो आपके आर्बिट्रेरी किसी भी डायरेक्शन में थे और जो आपकी अलाइनमेंट टॉर्क थी वो बहुत ही कमजोर थी, but in this case alignment torque is strong. तो यहाँ पे जो नेट आपका निकल के आएगा यहाँ पे कुछ ना कुछ हो भी सकता है, जैसे मैंने आपको बताया स्पॉन्टेनियस मैग्नेटाइजेशन मे और मे not be present, हो सकता है कि इसका कुछ आउटपुट आए तो इसका मतलब प्रेजेंट है, और हो सकता है इसका कोई आउटपुट ना आए, यानी कि सभी एक दूसरे के डाइपोल मोमेंट को कैंसिल कर दें, तो उस केस में आपका क्या हो जाएगा, उस केस में इसका स्पॉन्टेनियस मैग्नेटाइजेशन जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो यहां से अब जो आपको ये नजर आ रही है, जैसे मैंने आपको जो डॉटेड लाइंस बना के इसमें बीच में दिखाई है, इसको बोलते हैं आपका डोमेन वॉल, ठीक है। तो ये जो आपको नजर आ रही है ये वाली जो है, इसको बोलते हैं आपका डोमेन वॉल्स, ठीक है। जैसे आप ये समझिए, जैसे एक घर को दूसरे घर से आपका सेपरेट करते हैं तो बीच में आपका जो सेपरेशन वाली चीज होती है उसको क्या बोलते हैं, आपका वॉल बोलते हैं। ऐसे ही एक ग्रुप जब दूसरे ग्रुप से आपका सेपरेट होगा तो उसको बोलेंगे आपका वॉल्स, ठीक है। और इसको आपका बोलते हैं these are imaginary walls, the, uh, imaginary walls, imaginary walls which separate, imaginary walls which separate, which separate the dipoles from each other, which separate the dipole from each other, ठीक है, ईच अदर, एक दूसरे से आपके जो सेपरेट करते हैं उसको बोलते हैं आर कॉल्ड are called domain walls. इनको क्या बोलते हैं आपका? डोमेन वॉल्स आपका बोलते हैं, ठीक है। तो ये इसके बारे में हुआ, इसका मतलब ये आपका फेरोमैग्नेटिज्म है। और यहाँ पे जो आपका, आ, नेट जो आपका अलाइनमेंट टॉर्क है वो स्ट्रॉन्ग होता है as compare to paramagnetic material. तो यहाँ पे एक और पॉइंट आपका लिख सकते हैं, alignment torque, alignment torque, alignment torque is, is strong as compare to, as compare to, as compare to paramagnetic material. किसके कंपैरिजन में? पैरामैग्नेटिक मटेरियल के कंपैरिजन में, ठीक है। पैरामैग्नेटिक मटेरियल कंपैरिजन में इसका जो अलाइनमेंट टॉर्क आपका होगा वो आपका क्या रहेगा? स्ट्रॉन्ग रहेगा। तो ये तो था आपका कुछ इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स किसकी? फेरोमैग्नेटिक मटेरियल के बारे में, ठीक है। <clears throat> अब यहाँ पे हम जो, आ, आपका निकालेंगे वो आपका निकलेगा यहाँ से Magnetic Hysteresis Curve, और जो आपका पूरी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। तो यहाँ से आपका निकल के आता है क्या, आ, यहाँ से आपका निकल के आएगा, आ, Magnetic Hysteresis Curve, या सिंपल आपका बोले हिस्टेरिसिस कर्व, ठीक है। तो नेक्स्ट आपका इसमें डिस्कस करते हैं Magnetic Hysteresis Curve को। Magnetic Hysteresis Curve, Magnetic Hysteresis Curve, ठीक है, Magnetic Hysteresis Curve यानी कि फेरोमैग्नेटिक मटेरियल का ही आपका पार्ट है फेरो, अ, Magnetic Hysteresis Curve. तो अब देखो ये जो आपने यहाँ पे बनाया हुआ है, ये जो डाइपोल्स आपके इस तरीके से अलाइंड हैं, ये कब हैं आपके? When no external field is applied, यानी कि तब जब आपका एच आपका क्या है, जीरो है, एच एक्सटर्नल यानी कि एक्सटर्नल फील्ड आपकी क्या है, जीरो है, तब कंडीशन आपकी कुछ इस तरीके से है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे जैसे ही हम इसके अंदर एक्सटर्नल फील्ड आपका लगाएँगे, तो यहाँ पे हम पहले आपका लिखेंगे when external field is zero, when external field is zero, जब आपके एक्सटर्नल फील्ड क्या है, एक्सटर्नल फील्ड is zero है, तब आपका क्या है, there is, there is, there may be, may be spontaneous magnetization. यहां पे आपका क्या होगा, spontaneous magnetization, there is some spontaneous, there may be some spontaneous magnetization, या फिर हम इसको बोलेंगे क्या, रेजिडुअल मैग्नेटाइजेशन, या फिर हम इसको क्या बोलेंगे, रेजिडुअल मैग्नेटिज्म। ये कब है आपका, जब आपका, आ, आ, जब आपका एक्सटर्नल फील्ड आपका क्या रहेगा, जीरो रहेगा, ठीक है। जब आपका एक्सटर्नल फील्ड आपका क्या रहेगा, जीरो रहेगा, और ये किसकी वजह से है, due to strong alignment torque, ठीक है, या फिर आपका बोलें due to, uh, higher, uh, dipole moment, ठीक है। इस वजह से आपका क्या है, कुछ आपका स्पॉन्टेनियस मैग्नेटाइजेशन प्रेजेंट हो सकता है, ठीक है। अब यहां से when, when external field is applied, जब हम क्या अप्लाई करें, जब एक्सटर्नल फील्ड को अप्लाई करें, when external field is applied, जब आपका एक्सटर्नल फील्ड को अप्लाई करेंगे तब आपका क्या आएगा। तो देखो when external field is applied then it means H external this is equal to, ये आपका क्या होता है, एम्पियर्स लॉ से आपने पढ़ा N I external this divided by L, ठीक है, इस तरीके से हम इसको लिख सकते हैं। अब यहां से I external, इसको मान लीजिए ये आपका है I am sine omega T, ठीक है, ये आपका क्या है I am sine omega T, यानी कि आपने क्या किया, यहां पे बनाते हैं, आपने करंट को आपने अप्लाई किया और ये करंट आपका क्या है, this is sinusoidal form, ये आपका किसकी फॉर्म में है, साइनोसोइडल की फॉर्म में है, इसकी मैक्सिमम वैल्यू है आपकी I am with respect to time T है आपका, <clears throat> ठीक है। अब यहां से सेम आपकी इसी तरीके से आपकी कंडीशन लेंगे, इसी डायग्राम को आपका थोड़ा एक्सटेंड करके यहां पे बना लेते हैं, ये आपका कुछ इस तरीके से है, मान लीजिए भाई यहां से आपका ऐसे, it is like this, ठीक है, ये आपका मान लीजिए कुछ इस तरीके से है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका क्या है, what is this, this is the maximum value of current, ये आपकी क्या है, this is the maximum value, और यहाँ पे आपकी कौन सी वैल्यू है, this is minus I am negative peak है आपका, ठीक है। तो दो वैल्यूज आपकी हैं। अब यहाँ से हम इसको क्या करते हैं, विद रिस्पेक्ट टू टाइम आपने आप बना रहे हो, तो यहाँ से हम इसको टाइम के रिस्पेक्ट में आपका डिवाइड कर लेते हैं। So this is at time T one, ये टाइम टी वन पे है, यहाँ पे आपका टाइम टी टू है, यहाँ पे आपका क्या है, टाइम टी थ्री है, ठीक है, यहाँ पे, और ये आपका है time T four, similarly this is time T five, फिर उसके बाद में यहाँ पे आपका टी सिक्स मान लेते हैं, so this is T six, this is T seven, और इस तरीके से आपका ये आपने क्या कर दिया, इसको टाइम के रिस्पेक्ट में आपने डिवाइड कर दिया कि भाई यहाँ पे आपके करंट की कुछ वैल्यू है, this value is I one, this value is I two, this value is I three, और यहाँ पे आपका मैक्सिमम वैल्यू है, फिर से आपकी रिड्यूस होनी शुरू हो जाएगी। तो इस तरीके से आपने किसको डिवाइड कर लिया, करंट के कर्व को आपने डिवाइड कर लिया, ठीक है। अब क्योंकि आपका H external it is equal to N I external है, तो जैसे जैसे आपका करंट आएगा वैसे वैसे आपका क्या आएगा, फील्ड भी आपका आएगा। H one is directly proportional to I one, H two is directly proportional to I three, similarly H three is directly proportional to I three, और यहाँ पे जब करंट मैक्सिमम होगा तो एच मैक्सिमम भी होगा आपका, it is directly proportional to this. तो इस तरीके से आपने कर्व को क्या कर लिया, आपका डिवाइड कर लिया है, ठीक है। तो अब सिमिलरली इसी तरीके से हम क्या करना शुरू करेंगे, अब इसके अंदर आपका एक्सटर्नल फील्ड को लगाना स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले देखो at instant this, at instant इस पे, यानी कि जीरो जब आपका टाइम है, when t it is equal to zero, तो यहां से आपका स्टार्ट करेंगे, when t it is equal to zero पे, टी इक्वल टू जीरो के ऊपर आपका क्या है, डाइपोल्स आर लाइक this. ये आपका डायग्राम मान लीजिए फर्स्ट है। आप इसको अपने नोट्स के अंदर फिर से आप, अ, बनाएंगे, ज-, अ, जब ये डायग्राम आपका करेंगे तो यहां से when t equal to zero dipoles are aligned, dipoles are aligned, are aligned In the same manner, in the same manner when no external field is applied. जब आपकी क्या होगी, जब कोई एक्सटर्नल फील्ड आपने अप्लाई की उसी तरीके से आपका क्या रहेंगे, आपके अलाइन रहेंगे। Dipoles are aligned in the same manner as in, as, uh, in the absence of external field. जब आपके एक्सटर्नल फील्ड आपकी प्रेजेंट नहीं है तब आपके जो है as in the absence of external field, ठीक है। तो ये आपका हुआ at T equal to zero पे। अब हम इसमें लेंगे एट टी वन पे, तो at, at time T one, time T one के ऊपर आपका क्या होगा, देखो at time T one there is some external field H one, ये एक्सटर्नल है आपकी, ये आपकी क्या है, this is external. तो जैसे ही आपका टाइम इंस्टेंट टी वन आपका आएगा तो कुछ करंट आपका आएगा I one, और उसकी वजह से आपका क्या आएगा, कुछ फील्ड आपका आएगा एच वन, ठीक है। At T one, I T it is equal to आपका कितना है I one, and H external, H external आपका कितना हो गया यहाँ पे एच वन आपका आ गया है, ठीक है। तो अब एच वन आने का मतलब आपने क्या किया, अब इसके अंदर आपने कुछ फील्ड को लगा दिया है, यानी कि हम दिखा सकते हैं यहाँ पे आपने क्या किया, यहाँ पे आपने कुछ एच एक्सटर्नल वन बोले, एच एक्सटर्नल वन, या फिर आपका this is equal to आपका क्या है एच वन। आपने इस डायरेक्शन में किसको लगाया, एच एक्सटर्नल को लगाया। तो जैसे ही आप एच एक्सटर्नल को लगाएँगे तो यहाँ पे आपका क्या होगा, कुछ अलाइनमेंट टॉर्क होगा, ठीक है। So, so alignment torque, alignment torque आपका क्या होता है, alignment torque T it is directly proportional to P M H and sine theta. इन दोनों के बीच में आपका क्या रहेगा, कुछ एंगल रहेगा, उसको आपने साइन थीटा से बताया। तो यहाँ से जैसे जैसे आपके एक्सटर्नल फील्ड आपकी बढ़नी स्टार्ट होगी, अलाइनमेंट टॉर्क भी आपका क्या होगा, इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाएगा। अब जैसे जैसे आपका अलाइनमेंट टॉर्क इंक्रीज होना स्टार्ट होगा, वैसे वैसे यहाँ पे जो आपका डाइपोल्स है, देखो जो डी वन डाइपोल है, जो सॉरी जो डी वन आपका डोमेन ग्रुप है वो आपका क्या है, पहले से ही आपका इसी डायरेक्शन में अलाइन है। अब बाकी के जो ग्रुप हैं वो इस डायरेक्शन में अलाइन होना स्टार्ट हो जाएँगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपका क्या होगा, जब आपका टी वन इंस्टेंट पे आएगा तब मान लीजिए आपका जो डोमेन डी टू है वो आपका इस डायरेक्शन में क्या हो गया, अलाइंड हो गया। तो alignment torque is higher, alignment torque आपकी बढ़ेगी एंड और इसका रिजल्ट क्या निकलेगा, and domain, and domain D two, D two इस बार आपका कौन सा है, डी टू गेट्स अलाइंड, ये आपका क्या हो जाएगा, gets aligned, gets aligned in the direction of, in the direction of, in the direction of domain, domain किसकी डायरेक्शन में, in the direction of domain D one, ठीक है। ये आपकी किसकी डायरेक्शन में अलाइन होने की कोशिश करेगा, डोमेन डी वन, और इन द डायरेक्शन ऑफ, और in the direction of external field, और in the direction of external field, ठीक है। या फिर हम बोले एक्सटर्नल फील्ड की डायरेक्शन में आपका क्या होना स्टार्ट हो जाएगा, अलाइन होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो जिसकी वजह से आपका क्या कंक्लूजन निकलेगा, जिसकी वजह से आपका कंक्लूजन ऐसा आएगा कुछ, यानी कि हम इसको ऐसे बता सकते हैं भाई, ये आपका मान लीजिए ग्रुप हो आपका हो गया, और इस ग्रुप के अंदर जो यहाँ पे पहले से ही आपका डोमेन डी वन था, ठीक है, यहाँ पे पहले से आपका डोमेन डी वन था, ये आपका इस डायरेक्शन में है जैसे यहाँ पे आपने बनाया हुआ है, ठीक है। ये डायग्राम थोड़ा छोटा कर लीजिएगा क्योंकि आपका बहुत बड़ा जाएगा, ठीक है। इसी के अंदर से मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। तो यहाँ से आपका इस तरीके से क्या हो जाएंगे, इस तरीके से आपके डोमेन इस डायरेक्शन में आपके पर्टिकुलर अलाइन हो जाएंगे। और ये कहाँ पे है, ये तब है जब आपने एच वन को लगाया है, उस कंडीशन पे है, यानी कि ये सारे के सारे डायपोल आप पे क्या हो गए, इस डायरेक्शन में मूव करना स्टार्ट कर गए। यहाँ पे क्या हो गए हैं, इस डायरेक्शन में आपका मूव हो गए हैं, ठीक है, in the direction of external field, ठीक है। इस तरीके से आपके क्या हो गए, अलाइन हो गए, ठीक है। या फिर हम इसको बोल सकते हैं भाई आपने क्या अप्लाई किया, फोर्स आपने जब अप्लाई किया तो ये डोमेन आपके जो हैं वो इस डायरेक्शन के अंदर आपके क्या हो गए हैं, अलाइंड आपके हो गए, और इस वजह से जो आपका डोमेन डी वन का जो साइज है वो आपका बढ़ जाएगा, ठीक है। तो यहां से आपका लिख, लिख सकते हैं, so domain D one size increases, so domain D one size increases, domain D one का साइज क्या होगा, इंक्रीज होगा। अब इसके बाद में देखो, now after this instant, यानी कि आफ्टर इंस्टेंट टी वन, आपने क्या देखा यहाँ पे, यहाँ पे आपका करंट I one था, तो after instant T one current आपका क्या हो रहा है, लगातार आपका बढ़ रहा है, तो इसका मतलब अब टी टू पे जाके फिर से आपका करंट क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। और जैसे जैसे आपका टी टू करंट, यानी जैसे जैसे आपकी एक्सटर्नल फील्ड आपकी बढ़ती जाएगी, अब की बार नेक्स्ट वाला जो ग्रुप है, मान लीजिए ये वाला जो ग्रुप है, ये वाला ग्रुप आपका अलाइन होना स्टार्ट हो जाएगा और इस डायरेक्शन में आना शुरू हो जाएगा। या फिर हम बोलें टी टू इंस्टेंट तक आते आते आपका डोमेन डी थ्री जो था वो आपका इसी डायरेक्शन के अंदर क्या हो गया, अलाइंड आपका हो गया, ठीक है। तो इसी डायरेक्शन के अंदर जब आपका अलाइन हो जाएगा तब आपका क्या होगा, तब हम इसको ऐसे बना सकते हैं, जब ये अलाइन हो जाएगा तो ये जो ग्रुप है यहां से देखो, यहां से आपका आ रहा है इस तरीके से, तो हम इसको ऐसे बना सकते हैं, ऐसे समझ सकते हैं भाई ये जो ग्रुप है आपका ये इस तरीके से कुछ आपका यहां से ऐसे और यहां से ऐसे। अब बाकी के जितने डाइपोल से, यानी कि जो ये वाले डाइपोल से, ये आपके इस डायरेक्शन में मूव करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है, इस डायरेक्शन में मूव करेंगे, ठीक है। तो इस डायरेक्शन में जब आपका मूव करेंगे तो यहाँ पे कुछ ऐसा आ जाएगा, ठीक है, यानी कि ये वाला भी डोमेन है ये भी आपका किस डायरेक्शन में आ जाएगा, इसी डायरेक्शन में आ जाएगा। तो हम यहां से आपका कह सकते हैं at instant T two dipoles again, यानी कि फिर से वही वाली line, at instant T two current आपका कितना है, आई टू है, एच एक्सटर्नल आपकी कितनी है, एच टू है यहाँ पे, ठीक है। और फिर आपका अलाइनमेंट टॉर्क आपका और बढ़ेगा और यहां से हम कह सकते हैं डोमेन डी थ्री, इस बार यहां से आपका बोलेंगे डोमेन डी थ्री, ये आपका कौन सा डोमेन है, डी थ्री है आपका, और ये कब हो रहा है आपका टी टू पे, ठीक है। करंट आपका कितना हो गया इस बार एच टू, और एच एक्सटर्नल भी आपकी क्या होगी एच टू, यानी कि आपने क्या किया यहां से एच एक्सटर्नल को बढ़ा दिया है, या फिर हम इसमें बोले एच एक्सटर्नल आपकी इतनी होगी, से this is H two, ठीक है। तो एच टू होने के बाद में आपका क्या हो जाएगा, domain D three gets aligned in the direction of domain D1 और in the direction of external field and domain D1 size again increases. ये फिर से आपका क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। आपने देखा अभी कैसे बढ़ा है। फिर उसके बाद में आपका क्या है, फिर से आपकी वही कंडीशन है, करंट अभी भी आपका लगातार बढ़ता जा रहा है, करंट आपका बढ़ेगा तो इसका मतलब एट इंस्टेंट टी थ्री पे आपका क्या हो जाएगा, करंट I three आपका आ जाएगा। और जब करंट आपका I three आएगा तो उस कंडीशन पे आपकी एक्सटर्नल फील्ड कितनी होगी, एच थ्री। तो एच थ्री आते आते मान लीजिए आपका ये वाला भी डोमेन जो है ये भी आपका इसी डायरेक्शन के अंदर क्या हो गया, अलाइंड आपका हो गया, ठीक है। अलाइनमेंट तो आपका पहले से स्टार्ट हो जाएगी, but एट दिस इंस्टेंट मान लीजिए आपका क्या हो गया, इस साइड, इस तरीके से आपका क्या हो गया, अलाइंड हो गए हैं। तो यहाँ से इसकी वॉल भी आपकी खत्म हो जाएगी। जैसे जैसे आपका एक ही आपका आता जाएगा वैसे वैसे आपकी वॉल वॉल क्या होती जाएगी, यहाँ से खत्म होती जाएगी। तो यहाँ से ये वाला ग्रुप भी आपका इसी डायरेक्शन में आ गया, तो इसको भी हम ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो इस बार आपका बोलेंगे एट इंस्टेंट टी थ्री, यानी कि एट इंस्टेंट, किस इंस्टेंट की बात हो रही है, टी थ्री की हो रही है। करंट आपका कितना हो गया इस बार, I three आपका हो गया, एक्सटर्नल फील्ड भी आपकी थ्री होगी। इस तरीके से अलाइनमेंट टॉर्क बढ़ेगा आपका, और डोमेन डी फोर, इस बार आपका कौन सा डोमेन है, डी फोर है आपका, gets aligned in the direction of domain D one और in the direction of external field, और डोमेन डी वन का साइज जो है वो आपका फिर से क्या हो गया, इंक्रीज आपका हो गया इस तरीके से। तो यहां से आपने लगाया और यहां पे आपका कितना आ गया, एच थ्री। तो यहां से हम इसको बना सकते हैं this is H three. इसके बाद में आपका क्या होगा, अब करंट आपका अभी भी आपका बढ़ रहा है, कहां तक, मैक्सिमम तक। तो मैक्सिमम तक यानी कि करंट जब आपका आगे बढ़ेगा तो क्या होगा आपका, अब देखो ये जो आपका डोमेन है डी फाइव, ये आपका बिल्कुल अपोजिट डायरेक्शन में, यानी कि एक्सटर्नल फील्ड इस डायरेक्शन में है और डोमेन डी फाइव इस डायरेक्शन में है। तो क्या होगा आपका, जैसे जैसे हम इसको आगे फर्दर बढ़ाएंगे तो आपका यहां से करंट की वैल्यू तो आपकी मैक्सिमम आ जाएगी, जिसकी वजह से एक्स एक्सटर्नल भी आपकी क्या आएगी, यहां से एच एक्सटर्नल को भी हम क्या कह सकते हैं, this is also maximum, या फिर हम इसको बोले यहां तक आपकी एच क्या होगी है, मैक्सिमम। तो क्या होगा, यहां से जो डोमेन डी फाइव है इसके एक या दो डाइपोल तो आपके अलाइन हो जाएंगे, बाकी के जो डाइपोल्स हैं वो आपके उसी डायरेक्शन में होंगे, यानी कि अपोजिट डायरेक्शन में। कहने का मतलब ये हुआ कि इनको दूसरी तरफ अलाइन करने के लिए आपको क्या चाहिए, कुछ एक्सटर्नल फोर्स चाहिए, और बहुत ही ज्यादा एक्सटर्नल फोर्स चाहिए, तभी जाके ये वाला जो डोमेन है ये इस डायरेक्शन में आपका आ पाएगा। ठीक है, यानी कि आपकी एक्सटर्नल फील्ड ज्यादा चाहिए। तो अब एक्सटर्नल फील्ड तो हमारे पास में इससे ज्यादा है नहीं, तो फिर करंट आपका क्या होना शुरू हो जाएगा, डिक्रीज होना स्टार्ट हो जाएगा। और जैसे जैसे आपका करंट डिक्रीज होना शुरू स्टार्ट होगा, यानी कि जैसे जैसे आपका बढ़ा था वैसे वैसे आपका क्या होता जा रहा है, डिक्रीज होगा। और डिक्रीज होते ही क्या होगा आपका कि यहां से जैसे जैसे एच आपका डिक्रीज होगा, तो यहां से एच जब आपका डिक्रीज आप मोडिंग में आ जाएगा तो अलाइनमेंट टॉर्क भी आपकी क्या हो जा-, होनी स्टार्ट हो जाएगी, कमजोर होनी शुरू हो जाएगी, और वापस से आपके डाइपोल्स क्या हो जाएंगे, डी अलाइन होना शुरू हो जाएंगे। अब हम इसमें डी अलाइनमेंट का देखेंगे। So after instant T four, यानी कि जब आपका करंट क्या है, मैक्सिमम है, after instant T four, after instant T four, T four current starts reducing. Current आपका क्या हो जाएगा, करंट स्टार्ट्स रिड्यूसिंग, करंट आपका रिड्यूस होना स्टार्ट होगा। ठीक है, एंड एच एक्सटर्नल जो आपकी क्या थी, directly proportional to current external थी, also starts reducing, it is directly proportional to this, also starts, ये भी आपकी क्या होनी शुरू हो जाएगी, रिड्यूस करनी स्टार्ट करेगी। ठीक है, ऑल्सो स्टार्ट्स रिड्यूसिंग, ये भी आपकी क्या हो जाएगी, रिड्यूस करना स्टार्ट करेगी। ठीक है, और रिड्यूस करने के बाद में फिर आपका क्या होगा, and alignment torque, and alignment torque, और जो आपके अलाइनमेंट टॉर्क है, अलाइनमेंट टॉर्क जिसको हम बता रहे हैं टी, It is directly proportional to P M H sine theta. ये आपका क्या होना शुरू हो जाएगा, डिक्रीज होना शुरू हो जाएगा। क्यों? क्योंकि एच ने डिक्रीज करना शुरू किया, इसकी वजह से आपका क्या हो जाएगा, ये भी आपका डिक्रीज करेगा। And alignment torque starts reducing, starts reducing, starts आपका क्या हो जाएगा, रिड्यूस होना स्टार्ट हो जाएगा। एंड हेंस, और इसकी वजह से and hence dipoles, and hence dipoles, जितने भी डाइपोल्स हैं या फिर हम इसको बोले डोमेन्स, डाइपोल्स जो आपके किसके पार्ट हैं, डोमेन्स के पार्ट्स हैं, also gets, also gets de aligned, ये आपके क्या होने शुरू हो जाएंगे, डी अलाइंड, ठीक है, and attain their original position, and attain their original position, और वापिस आपके किसकी पोजीशन में आ जाएंगे, ओरिजिनल पोजीशन की फॉर्म में आपके आ जाएंगे। यानी कि इसका मतलब आपका क्या हुआ, देखो जैसे जैसे आपका एक्सटर्नल फील्ड रिड्यूस होना शुरू होगा, यानी कि इस तरीके से आपका कम होता जा रहा है, जैसे जैसे आपका रिड्यूस होना शुरू होगा वैसे वैसे आपके क्या होते जाएंगे, अब फिर से आपकी वही शेप आती जाएगी। यानी कि जैसे आपने यहां से इसको कम किया तो इस बार आपके ये वाले जो ग्रुप थे जो आपने सीधे करके बनाए थे ये वापस अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे आ जाएंगे जो पहले थे, यानी कि ऊपर की तरफ, ठीक है, ऊपर की तरफ आपके क्या हो गए, ये वापस से आपके डी अलाइन होके आ गए हैं, ठीक है। This is the domain D four, ठीक है, ये आपके डोमेन डी फोर ऊपर की तरफ आपके आ जाएंगे। फिर आपने इसको फर्दर रिड्यूस कर दिया, फर्दर रिड्यूस किया मान लीजिए यहां तक, तो इस बार आपका ये जो डोमेन डी थ्री था ये आपका रिड्यूस होना शुरू हो जाएगा, और सॉरी यानी कि ये अपना ओरिजिनल फॉर्म में आ जाएगा। और डोमेन वॉल्स जो एक डोमेन को दूसरे डोमेन से आपका सेपरेट करते हैं, ये मैंने आपको बताया इमेजिनरी वॉल्स होती हैं, ठीक है, इमेजिनरी वॉल्स का मतलब ग्रुप को सेपरेट करने के लिए बनाई गई हैं। तो ये फिर से आप पे क्या हो जाएंगे, वापस नीचे की तरफ आ जाएगा डोमेन डी थ्री, और जब आपकी एक्सटर्नल फील्ड जीरो हो जाएगी वापस से, when external field is zero, तो यहां से आपका क्या हो जाएगा, अब की बार जो डोमेन डी टू आपके इस तरीके से अलाइन हुए थे वापस अपनी उसी फॉर्म में आ जाएंगे, यानी कि इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से आपके वापस आ जाएंगे, ठीक है। अब इसके बाद में यानी कि एट इंस्टेंट टी फाइव पे, टी फाइव पे आपका क्या हो जाएगा, सारे के सारे डाइपोल्स अपने ओरिजिनल पोजीशन अटेन कर चुके होंगे, ठीक है। टिल हम लिख सकते हैं till, till instant T five, कहां तक आपके, कब तक आपके होंगे, टिल इंस्टेंट टी फाइव, जब तक आपका इंस्टेंट टी फाइव नहीं आ जाता। अब इसके बाद में आपका क्या होगा वो आपका इंपॉर्टेंट है। तो देखो इसके बाद में आपने करंट, आपके करंट ने रिड्यूस करना शुरू किया, ऐसे आपके एक्सटर्नल फील्ड ने रिड्यूस करना शुरू किया, और यहां पे जाके आपके, आपके एक्सटर्नल फील्ड क्या होगी, this is equal to zero. अब इसके बाद में आपका क्या हो रहा है, करंट आपका अपोजिट डायरेक्शन में बढ़ना शुरू करेगा। अब जैसे जैसे आपका रिड्यूस किया, अब आपका अपोजिट डायरेक्शन में करंट ने वापस से इंक्रीज करना शुरू कर दिया है, ठीक है। So after instant T five हम कह सकते हैं after instant T five, T five के बाद में आपका क्या हो रहा है, करंट या फिर हम बोले एक्सटर्नल फील्ड, करंट और एक्सटर्नल फील्ड, ठीक है, करंट बोले या फिर आपकी बोले एक्सटर्नल फील्ड स्टार्ट्स इंक्रीजिंग, ये आपकी क्या हो जाएगी, स्टार्ट्स इंक्रीजिंग in opposite direction. ये आपके किस डायरेक्शन में आपका इंक्रीज होनी शुरू हुई है, अपोजिट डायरेक्शन के अंदर, starts increasing in opposite direction, ठीक है। तो ये आपकी इस डायरेक्शन के अंदर आपका क्या होना शुरू हो जाएगी, इस बार बढ़ना स्टार्ट करेगी, यानी कि इस डायरेक्शन के अंदर, ठीक है। अब जैसे जैसे आपका ये वाला आपका आ, इस डायरेक्शन के अंदर आपका बढ़ना स्टार्ट करेगी तो फिर से आपका अलाइनमेंट जो टॉर्क है, ठीक है, तो alignment torque T it is directly proportional to P M H sine theta. तो जैसे जैसे आपकी एक्सटर्नल फील्ड आपकी क्या होगी, अलाइनमेंट यहां से आपका बढ़ेगी तो अलाइनमेंट टॉर्क आपका क्या हो जाएगा, बढ़ेगा। और अलाइनमेंट टॉर्क किस डायरेक्शन में बढ़ेगा, अपोजिट डायरेक्शन में। तो हम यहां से आपका लिख सकते हैं so alignment torque, so alignment torque will now be in, will now be in opposite direction. ये आपका किस डायरेक्शन में है, अपोजिट डायरेक्शन में आपका, अपोजिट डायरेक्शन में आपका लगना स्टार्ट हो जाएगा। यानी कि इस बार जो आपके डोमेन है वो आपके इस डायरेक्शन के अंदर अलाइन करने की कोशिश करेंगे। तो यहां से हम कह सकते हैं जैसे D5 था आपका, तो मान लीजिए D4 आपका क्या हो गया, अलाइन हो गया, ठीक है, थोड़ा सा आपने बढ़ाया, और D5 4 आपका अलाइन होगा तो एक ऐसा इंस्टेंट भी आएगा जब आपका क्या होगा, यहां से कुछ एक्सटर्नल आपका कुछ डोमेन इस डायरेक्शन में था, यानी कि कुछ डायपोल मोमेंट इस डायरेक्शन में था, कुछ आपका अपोजिट डायरेक्शन में है, और जैसे जैसे आपका बढ़ेगा तो कोई ना कोई एक ऐसा इंस्टेंट भी आएगा जब आपका नेट जो डायपोल मोमेंट है वो आपका क्या हो जाए, जीरो हो जाए, ठीक है। So there is some instant, तो हम यहां से कह सकते हैं so there is, so there is some instant, यहां पे कुछ ऐसा इंस्टेंट आएगा जब आपका क्या होगा, जब आपका मैग्नेटाइजेशन आपका क्या हो जाए, जब मैग्नेटाइजेशन आपका जीरो हो जाए, मैग्नेटाइजेशन will be zero, जब आपका मैग्नेटाइजेशन क्या आ जाए, जीरो आ जाए, ठीक है। दोनों एक दूसरे के डायपोल मोमेंट को क्या कर देंगे, कैंसिल आउट कर देंगे, जिसकी वजह से आपका क्या होगा, जीरो आपका आ जाएगा। तो उस इंस्टेंट को हमने यहां पे लिखा है टी सिक्स, सो ठीक है, that is, that is at instant, कौन से इंस्टेंट पे है आपका ये कंडीशन, टी सिक्स के ऊपर है आपका, टी सिक्स के ऊपर आपका यही वाली कंडीशन आएगी। अब इसके बाद में करंट आपका इसके बाद में बढ़ रहा है भाई, यहां से आपका देखो, और जैसे जैसे आपका करंट बढ़ता जाएगा वैसे वैसे आपकी एक्सटर्नल फील्ड आपकी बढ़ती जाएगी। और इस बार जो आपके डोमेन पहले इस डायरेक्शन में अलाइन हुए थे वो इस बार आपके किस डायरेक्शन में अलाइन होना शुरू हो जाएंगे, वो आपके इस बार इस डायरेक्शन के अंदर आपका अलाइन होना शुरू हो जाएंगे, यानी कि in the direction of domain D five, ठीक है, किसकी डायरेक्शन में आपका डोमेन डी फाइव की डायरेक्शन में, ठीक है। तो यहां से आपका इस डायरेक्शन में आपका आ जाएगा और यहां से सिर्फ एक ग्रुप आपका बचेगा जो इसका अपोज करेगा, और वो ग्रुप आपका कौन सा है, इस बार आपका डोमेन डी वन जो अपोजिट डायरेक्शन में था, इनके कुछ डाइपोल्स आपके अलाइन हो सकते हैं और कुछ आपके नहीं होंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आपका रहेगा, यानी कि ये इस तरीके से आपका किसका साइज बढ़ता जाएगा इस बार, डोमेन डी फाइव का। ये डोमेन डी फाइव की तरफ सारे के सारे ग्रुप आपके क्या हो जाएंगे, अलाइंड आपका हो जाएंगे, ठीक है। और यहां से ये आपका इसी डायरेक्शन में आपके रहेंगे, ठीक है, ये आपके इसी डायरेक्शन में आपका रहेंगे।
तो ये आपकी कुछ कंडीशन आई, कैसे, जब आपने यहाँ से इसको यहाँ तक बढ़े, अब फिर से आपका रिड्यूस होना शुरू होगा और वापस से जीरो हो जाएगा और फिर से आपका बढ़ेगा, यानी कि ये कंडीशन आपकी क्या होगी, पहले आपका क्या हुआ, पहले ये आपका मान लीजिए डाइपोल था, ये आपका क्या था, डाइपोल। अब ये पहले आपका इस डायरेक्शन में गया, फिर ये आपका इस डायरेक्शन में आया, फिर से आपका इस डायरेक्शन में जाएगा, फिर से आपका इस डायरेक्शन में आएगा, ठीक है। तो ये आपका जो डोमेन है या फिर आपका जो डाइपोल है, ये आपका क्या करता जाएगा, ये आपका इस तरीके से आपका रोटेट करता जाएगा, ठीक है। तो ये कंक्लूजन आपका निकला किसके केस में, in case of ferromagnetic material के केस में, ठीक है। किसके केस में है ये आपका, फेरोमैग्नेटिक मटेरियल के केस में। अब हम इसको जितना भी हमने यहाँ पे डिस्कस किया है, इसको अब हम एक कर्व बनाते हैं और उस कर्व के अंदर फाइनल कंक्लूजन आपका निकालेंगे। तो यहाँ से आपने जितना भी पढ़ा है उसको हम इस तरीके से आपका रिप्रेजेंट कर सकते हैं। देखिए मान लीजिए आपके पास में एक कर्व आपका बनाते हैं जिसको आपका बोलेंगे हिस्टेरिसिस कर्व बाद में, ठीक है। अभी फिलहाल हमें नहीं पता कि हमें हमारे पास में क्या निकलने वाला है। तो यहाँ से आपका देखते हैं भाई, ये आपका मान लीजिए इस तरीके से आपने क्या बना दिया, एक कर्व बना दिया, ठीक है। ये आपने एक्सिस बनाई है और इस एक्सिस पे आपने बना दिया है यहाँ पे आपका एम, जैसे आपने मैग्नेटाइजेशन आपका बताया एम, और यहाँ पे आपने बताया क्या एच, ठीक है, मैग्नेटाइजेशन एम और एच। तो क्या हुआ आपका, जैसे ही आपने जीरो इंस्टेंट से आपने बढ़ना स्टार्ट किया तो आपने देखा भाई आपके ग्रुप, अ, जो डोमेन है वो आपके अलाइन होना शुरू हो गए, यानी कि आपका मैग्नेटाइजेशन बढ़ता रहा, जैसे जैसे आपका क्या होता रहा, एक्सटर्नल फील्ड आपका बढ़ता रहा। तो ये आपका क्या होगा, यहाँ से आपका मान लीजिए आपने यहाँ से आपका इसकी बिगिनिंग की जीरो से, अभी फिलहाल के लिए आपका स्पॉन्टेनियस मैग्नेटाइजेशन कितना है, जीरो है, जब आपका एच क्या है जीरो, तो इस इंस्टेंट से आपने बढ़ना स्टार्ट किया जीरो से। <clears throat> अब इसके बाद में आपका क्या हुआ, जैसे जैसे आपका एच बढ़ता रहा, जैसे जैसे आपका एच बढ़ता रहा वैसे वैसे आपका क्या होता गया, यहाँ तक आपका मान लीजिए क्या हो गया, से this is H maximum, ठीक है, यहाँ तक आपका क्या हो गया, this is your M maximum, ये आपका क्या है, एम मैक्सिमम है आपका, ठीक है। मैग्नेटाइजेशन भी आपका क्या हो गया, मैक्सिमम हो गया। ये किस इंस्टेंट तक है, एट इंस्टेंट टी थ्री। अब इसके बाद में यहाँ पे आपका मान लीजिए से this is H three, यहाँ पे आपका इंस्टेंट कौन सा, एच थ्री मान लीजिए, एच मैक्सिमम की जगह, ठीक है, एच थ्री। इसके बाद में आपने क्या किया, यहाँ से जैसे जैसे आपका बढ़ता गया, जैसे जैसे आप एच मैक्सिमम तक पहुँचे, यानी कि आप पहुँचे इस इंस्टेंट तक, तो क्या हुआ, मैंने आपको बताया एक या जो दो डोमेन है आपके डी फाइव ग्रुप के, वो आपके अलाइन हो जाएँगे, बाकी आपके एज it is रहेंगे। तो इसके बाद में कर्व आपका क्या हो गया, इस तरीके से आपका फ्लैट हो गया, ठीक है। और अगर हम इसी एक्सटर्नल फील्ड को, ये आपका मान लीजिए एच मैक्सिमम तक है, अगर हम इसी एक्सटर्नल फील्ड को आगे तक बढ़ाते रहे और आपने बहुत ज्यादा एक्सटर्नल फील्ड लगा दी, तब जाके आपका क्या होगा, ये कुछ इस तरीके से आपका आ जाएगा, यानी कि कुछ आपका मैग्नेटाइजेशन बढ़ेगा। यानी कि देखो <clears throat> पहले आपका क्या था, यहाँ पे डोमेन डी वन था, कुछ आपका मैग्नेटाइजेशन था, लेकिन जैसे जैसे आपके अलाइन होते गए, जैसे जैसे आपके इस डायरेक्शन में आते गए, वैसे वैसे आपका मैग्नेटाइजेशन क्या होता गया, इसका बढ़ता रहा, बढ़ता रहा। फिर उसके बाद में आपका क्या हुआ, डी फाइव के इंस्टेंट पे जब आपने एक्सटर्नल फील्ड को आपका मैक्सिमम किया, उसके बाद में आपके मैंने बताया था बहुत एक या दो आपके जो डाइपोल्स हैं वो आपके क्योंकि अपोजिट डायरेक्शन में है, ये आपके अलाइन हो जाएंगे, बाकी के आपके अलाइनमेंट नहीं होंगे, अलाइंड नहीं होंगे, ठीक है। उसके लिए आपको क्या चाहिए, बहुत स्ट्रॉन्ग आपकी एक्सटर्नल फील्ड चाहिए होगी। तो इसके बाद में आपका क्या होगा, बहुत स्ट्रॉन्ग जब आप एक्सटर्नल फील्ड लगाओगे तब जाके आपके सारे के सारे डाइपोल क्या हो जाएंगे, इस डायरेक्शन में आ पाएंगे, यानी कि तब जाके आपका नेट मैग्नेटाइजेशन बहुत ज़्यादा हो पाएगा, ठीक है। लेकिन धीरे धीरे आप ये आपका क्या होगा, ये तो आपका बढ़ता जा बढ़ाते जा रहे हैं, लेकिन यहाँ पे आपका क्या हो रहा है, मैक्सिमम जो है इसके बाद में आपका क्या होगा, धीरे धीरे बढ़ेगा, यानी कि यहाँ तक आपका बहुत धीरे धीरे पहुंचेगा, ठीक है। तो इस कंडीशन को हम बोलते हैं आपका, इसके बाद वाली कंडीशन को कौन सी, सैचुरेशन। इसको क्या बोलते हैं, सैचुरेशन, ठीक है। अब इसको कैसे समझते हैं हम, प्रैक्टिकल देखिए। मान लीजिए जैसे इंडिया में हम, तो आपकी आपके यहाँ पे कुछ पार्टीज हैं, पार्टीज का मतलब नेशनल पार्टीज हैं कुछ, जैसे ये डोमेन डी वन जो मैंने आपको दिखाई, ये मान लीजिए आपकी BJP BJP party, Bharatiya Janata party, यहाँ पे इंडियन नेशनल कांग्रेस है, और बीच की जितनी पार्टियां हैं, जैसे आपका समाजवादी पार्टी है, आ, आपका आ, आ, बहुजन समाज पार्टी आपकी है, ठीक है, फिर आपके ममता बनर्जी गवर्नमेंट है, या फिर आपका डीएमके है, तो इस तरीके से आपकी जो बीच वाली जो पार्टी है कुछ इस तरीके से है। अब क्या होगा आपका, जैसे ही किसी आ, किसी भी पार्टी को लगेगा कि भाई हाँ इनके पास में बहुमत आने वाला है, तो ये क्या करेगी, इसके पास में अप्रोच कर जाएगी, ठीक है, कि आप हमें भी सरकार के अंदर मिला लीजिए, जिससे क्या होगा आपका, जिससे आपके राज्यसभा की जो टैली है वो आपकी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी, और कोई भी बिल पास करवाने में आपको आसानी हो जाएगी, ठीक है। तो ये क्या करेगा आपका, जैसे जैसे इसके पास में ज़्यादा पावर आपकी आती जाएगी, यानी कि जैसे जैसे आपका फ्लो इस डायरेक्शन में होता जाएगा, यानी कि जैसे जैसे आपका जैसे इलेक्शन आपके आते हैं तो इलेक्शन के टाइम पे जब आपका फ्लो बीजेपी की तरफ में नजर आ रहा है तो उन्होंने बीजेपी को समर्थन कर दिया, और जब उनको लगेगा नहीं अब तो कांग्रेस का आपका टाइम आने वाला है तो वो कांग्रेस को समर्थन कर देंगे, यानी कि जब आपकी डायरेक्शन इस डायरेक्शन में होगी तब ये सारे के सारे इस डायरेक्शन में अलाइन हो जाएंगे, ठीक है। तो बचेगा कौन, ये दोनों, ठीक है। लास्ट में आपका क्या है, यही दोनों है आपके इंडिया में, यही आपका एक इंडियन नेशनल कांग्रेस आपकी मेनली पार्टी, जिसमें राहुल गांधी को आपका मेन फेस आपका आगे कर दिया जाता है, और यहाँ पे आपका क्या है, यहाँ पे आपका बीजेपी के अंदर आपके पता ही बहुत सारे लीडर्स हैं आपके, ठीक है, अमित शाह और नरेंद्र मोदी, इनको आगे कर दिया जाता है। तो यहाँ पे आपका क्या है कि जिस डायरेक्शन की आपकी आंधी चलेगी उसी डायरेक्शन के अंदर बाकी पार्टियां आती जाएंगी। सेम कंडीशन आपकी यहाँ पे है। यहाँ पे आपका क्या है, जैसे जैसे आपने इस डायरेक्शन के अंदर इसको क्या किया, इस डायरेक्शन के अंदर आपका आपने जैसे एक्सटर्नल फील्ड को लगाया तो ये सारे के सारे आपके डायपोल्स इस डायरेक्शन के अंदर आ जाएंगे। फिर उसके बाद में आपका क्या होगा, जैसे इस डायरेक्शन में चलेगी तो आपका इस डायरेक्शन में आ जाएंगे। ये अभी मैंने आपको बताया किस तरीके से आपकी पार्टियां क्या करती हैं, अपना पासा पलटती रहती हैं, ठीक है। <clears throat> अब यहाँ पे आपका क्या होगा, देखो बहुत ज्यादा ताकत लगानी पड़ेगी, यानी कि बहुत ज्यादा ताकत का मतलब अब पार्टीज के केस में अगर हम समझे तो बहुत ज्यादा पैसा इन्वेस्ट करना पड़ेगा। किसको, इस गवर्नमेंट को, यानी कि बीजेपी को कांग्रेस के एमएलए या एमपी को खरीदने के लिए, ठीक है? और तब जाके वो इस डायरेक्शन में आपका क्या कर पाएँगे, अलाइंड हो पाएँगे, ठीक है? तो यही कंडीशन आपकी यहाँ पे भी है। हम क्या करेंगे, यहाँ से एक्सटर्नल फोर्स को आपका बढ़ाते जाएँगे, एक्सटर्नल फोर्स को बढ़ाएँगे, तब जाके आपका क्या होगा, एक या दो आपके डाइपोल अलाइन होंगे और उसी कंडीशन को हम क्या बोलते हैं, सैचुरेशन की कंडीशन। उसी कंडीशन को आपका क्या बोलते हैं हम, सैचुरेशन की कंडीशन बोलते हैं, ठीक है? तो यानी कि आपका क्या हो गया, सैचुरेशन पॉइंट आपका आ गया। इसके बाद में एक या दो तो आपके हो सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि पूरी की पूरी जो कांग्रेस गवर्नमेंट है, यानी कि पूरी की पूरी सॉरी जो कांग्रेस पार्टी है आपकी, वो आपकी क्या हो जाए, इस डायरेक्शन के अंदर अलाइन हो जाए, ठीक है? तो ये आपका इंपॉसिबल वे है, ठीक है? तो ये मैंने आपको बताया किसके केस में आपका, इसके केस में, और ये आपका सेम आपका इसके केस में भी एप्लीकेबल है। तो यहाँ से अब आपका देखिए, तो ये तो सैचुरेशन हो गया, इसको हम अलग छोड़ते हैं। अब फिर उसके बाद में आपने क्या किया, इस इंस्टेंट के बाद में करंट ने स्टार्ट रिड्यूसिंग टुवर्ड्स जीरो, यानी कि हम कह सकते हैं आपकी एक्सटर्नल फील्ड ने क्या किया, वापस चलना शुरू किया, और वापस जैसे ही चलेंगे तो आपका मैग्नेटाइजेशन क्या होता जाएगा, वापस से आपका डिक्रीज होना शुरू हो जाएगा। और कैसे डिक्रीज होगा वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो देखो यहाँ से आपका क्या होगा, इस इंस्टेंट के बाद में, यानी कि यहाँ से यहाँ तक आपका डॉटेड है, फिर इसके बाद में आपका क्या होगा, यहाँ से ऐसे, यहाँ से ऐसे, ये आपका क्या हुआ, एक्सटर्नल फील्ड ने वापस से आपका डिक्रीज करना शुरू किया। और जब वापस से डिक्रीज करेगा तब आपका क्या होगा, तब मान लीजिए वापस से डिक्रीज किया तो D1 की वजह से आपका कुछ ना कुछ मैग्नेटाइजेशन यहाँ पे बच गया है, तो उस मैग्नेटाइजेशन को यहाँ पे क्या बोलते हैं, स्पॉन्टेनियस मैग्नेटाइजेशन एमएसपी, या फिर इसको बोलते हैं रेजिडुअल मैग्नेटाइजेशन एम रेजिडुअल, ठीक है, रेजिडुअल मैग्नेटाइजेशन, ठीक है, इसको बोलते हैं रेजिडुअल मैग्नेटिज्म या फिर रेजिडुअल मैग्नेटाइजेशन। अब इसके बाद में क्या करंट आपका यहीं पे रुका, नहीं, करंट आपका क्या हुआ, एच यहाँ पे क्या हो गया, देखो एच यहाँ पे क्या हो गया, जीरो, और इस कर्व के हिसाब से भी यहाँ पे इस एक्सिस के ऊपर, पूरी एक्सिस के ऊपर आपका क्या होता है, एच आपका जीरो रहेगा, और इस एक्सिस के ऊपर आपका क्या जीरो रहेगा, एम आपका जीरो रहेगा पूरी एक्सिस पे, ठीक है। तो क्या होगा अब इसके बाद में मैंने आपको बताया एक ऐसा इंस्टेंट भी आएगा टी सिक्स पे, जब आपके यहाँ से इस डायरेक्शन में है और ये आपका अपोजिट डायरेक्शन में है, दोनों एक दूसरे को मैग्नेटिज्म को क्या कर देंगे या मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट को कैंसिल आउट कर देंगे, और वहाँ पे आपका जो नेट मैग्नेटाइजेशन है वो आपका क्या हो जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो एट इंस्टेंट ये तो आपका है कहाँ पे, एट इंस्टेंट टी फाइव की कंडीशन है ये वाली, ठीक है, ये इंस्टेंट टी फाइव की कंडीशन है। अब इसके बाद में आपका क्या होगा, यहाँ से आपका डिक्रीज होना स्टार्ट हो जाएगा इस तरीके से, ठीक है, ये आपका डिक्रीज होगा और एक ऐसा इंस्टेंट आएगा जब आपका जो मैग्नेटाइजेशन यानी कि एम जो है वो आपका क्या हो जाए, जीरो आपका आ जाए, एम क्या हो जाए आपका जीरो, ठीक है। फिर इसके बाद में क्या होगा आपका, ये फर्दर आपका इंक्रीज करता जा रहा है, तो अब की बार मैग्नेटाइजेशन आपका क्या करेगा, अपोजिट डायरेक्शन में इंक्रीज करना शुरू करेगा, यानी कि पहले आपका मैग्नेटाइजेशन इस डायरेक्शन में था और इस बार आपका मैग्नेटाइजेशन फिर इस डायरेक्शन में आना स्टार्ट करेगा। तो यहां से जैसे जैसे आपका एच अपोजिट डायरेक्शन में, अपोजिट का मतलब नेगेटिव डायरेक्शन में आपका बढ़ रहा है, वैसे वैसे आपका एम भी क्या करता जाएगा, इंक्रीज करता जाएगा, ठीक है। और ये जो कर्व है आपका लास्ट में कुछ इस तरीके से आपका निकलेगा, ठीक है, जहां से जैसे आपने ऊपर बनाया है वैसे ही आपका नीचे की तरफ, और फिर से आपका क्या होगा, यहां से फिर से आपका इंक्रीज करना शुरू करेगा, और इंक्रीज करने के बाद में फिर से आपका कर्व क्या हो करेगा, इस तरीके से आपका बनेगा।
ठीक है, तो इस कर्व को ही हम क्या बोलते हैं आपका हिस्टेरेसिस कर्व। ठीक है, ये कर्व जो आपका बना है इसको बोलते हैं आपका कौन सा कर्व है, this curve is called hysteresis curve. तो इस कर्व को आपका क्या बोलते हैं, हिस्टेरिसिस कर्व। ठीक है, तो यहाँ पे आपका क्या था, this is M, और ये जो एम है आपका इसी को हम क्या बोलते हैं, जैसे इसको आपने बोला this is called, this H is directly proportional to I, ये आपका किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, आई के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। ठीक है, और ये यहाँ से इसको हम बोलते हैं एम, और ये आपका किसके ये आपका क्या होता है, this is B is directly proportional to M, या फिर हम इसको लिखते हैं phi it is equal to B into area. तो यहाँ से इसको हम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू फाई भी बोल सकते हैं, sorry B is directly proportional to M is directly proportional to phi. तो इसको कई बार आपकी कई बुक्स के अंदर बी और एच के फॉर्म में दिया जाता है, कई बुक्स में एम और एच के फॉर्म में दिया जाता है, कई को आपको फाई और एच की फॉर्म में, फाई और आई की फॉर्म में भी आपको मिलेगा। और इसी कर्व को आपका क्या बोलते हैं, मैंने आपको बताया कौन सा कर्व है आपका ये, this curve is called magnetic hysteresis curve. So this curve is called magnetic hysteresis, hysteresis curve. ठीक है, Magnetic Hysteresis Curve. ठीक है, ये आपका क्या हो जाएगा, Magnetic Hysteresis Curve. अब यहाँ पे देखो जो आपका हिस्टेरिसिस जो टर्म है इसका भी कुछ ना कुछ सिग्निफिकेंट मीनिंग होता है, कई एग्जाम्स में पूछा भी जा चुका है, यूपीएससी के अंदर भी पूछा जा चुका है, ये एसएससी के अंदर भी आपका पूछा जाता है। ठीक है, तो कि हिस्टेरिसिस का मतलब आपका क्या होता है, तो हिस्टेरिसिस का मतलब आपका होता क्या है उसको हम समझते हैं। अब आपका हिस्टेरिसिस ही क्यों लिखते हैं, जैसे इसका नाम आपने राम क्यों नहीं लिखा, श्याम क्यों नहीं लिखा, अब्दुल क्यों नहीं लिखा, ठीक है, तो वो आपका, या गुरप्रीत क्यों नहीं लिखा, कोई और नाम क्यों नहीं दिया आपने इसको, इसको पर्टिकुलर हिस्टेरिसिस नाम ही क्यों दिया। तो हिस्टेरिसिस का मतलब होता क्या है एक्चुअल में, अब वो जानते हैं हम। तो यहां से हिस्टेरिसिस का मतलब आपका होता है, हिस्टेरिसिस मींस, हिस्टेरिसिस मींस, अब इसका मतलब समझने के लिए हम दो कर्व आपका लेते हैं, कौन कौन से, एक कर्व आपका कुछ इस तरीके से लेंगे, ये मान लीजिए आपके पास में पहला कर्व है, ठीक है, ये आपका कर्व किसका है, so this is the curve of H. ठीक है, फिर हम इसके अंदर बी का कर्व बनाते हैं, इसके अंदर किसका कर्व बनाते हैं हम, बी का कर्व बनाते हैं। ठीक है, अब जो बी है आपका उसका कर्व कुछ इस तरीके से है। ठीक है, वैसे तो इस तरीके से होता नहीं है, लेकिन मान लीजिए आपका बी का जो कर्व है वो कुछ इस तरीके से है, सो this is B. तो देखो अब यहाँ पे आपका क्या हो रहा है, यहाँ पे आपका एच आपका पहले जीरो हो रहा है, यहाँ पे एच आपका क्या है, जीरो है, और यहाँ पे आपका बी क्या है, जीरो है। ठीक है, तो इसका मतलब हम क्या कहेंगे, इसका मतलब मैंने आपको फेजर रिलेशन के अंदर पहले भी आपका बता चुका हूं मैं एसी एनालिसिस के अंदर कि इसका मतलब आपका होता है कि जो दूसरे वाला कर्व है, यानी कि जो ये वाला कर्व है बी वाला, ये आपका लैग कर रहा है, किससे लैग कर रहा है, एच से। यानी कि कैसे, एच को अगर हम लिख दें यहां से H maximum sine omega T, ठीक है, एच का मान लीजिए कर्व ये है, तो बी का जो आपका कर्व आएगा B it is equal to B maximum sine omega T minus का फाई। ठीक है, इस तरीके से हम इसको समझ सकते हैं अगर ये साइनोसॉइडल है आपका तब। ठीक है, तो यहां से आपका क्या होगा, देखो जब आपका ओमेगा टी, ओमेगा टी को मान लीजिए theta it is equal to omega T है, तो जब थीटा की वैल्यू जीरो है तो साइन ये आपका क्या रहेगा, जीरो, लेकिन ये जीरो है तब इसकी कुछ ना कुछ वैल्यू रहेगी इस फाई की वजह से, तो यहां से आपका कुछ, कुछ ना कुछ क्या है, वैल्यू है आपकी। ठीक है, फिर उसके बाद में जब यहां पे आपका जब इसकी वैल्यू 180 डिग्री आपकी आएगी तो 180 माइनस फाइव, तब इसकी कुछ ना कुछ वैल्यू रहेगी, that is positive. यहाँ पे आपकी पॉजिटिव वैल्यू है क्योंकि साइनोसॉइडल के केस में आपका 0 से 180 के बीच में कर्व आपका क्या रहता है, पॉजिटिव में रहता है आपका, ठीक है। तो ये आपका क्या रहेगा, omega t minus phi, so this is also positive. तो ये आपका क्या हो जाएगा, पॉजिटिव आपका आएगा। अब यहाँ से इन दोनों को देख के हम क्या कह सकते हैं कि बी जो है वो लैग कर रहा है आपका किससे, लैग्स बिहाइंड एच से, ठीक है। बी आपका क्या कर रहा है, लैग बिहाइंड कर रहा है किससे, एच से। अब इस कर्व के अंदर आपका आ जाइए, इस कर्व के अंदर आपका क्या है, देखो यहाँ पे इस इंस्टेंट के ऊपर एच आपका क्या हो रहा है यहाँ पे जीरो, और इस इंस्टेंट के अंदर आपका क्या हो रहा है, बी इक्वल टू जीरो, यानी कि पहले कौन जीरो हुआ, पहले आपका एच जीरो हुआ और फिर आपका कौन जीरो हुआ, बी आपका जीरो हुआ। तो हिस्टेरिसिस आपका यही बताता है कि hysteresis means B, B lags behind H. B आपका क्या करता है, लेग्स बिहाइंड करता है किससे, एच से, ठीक है। तो ये आपका इंपॉर्टेंट है, ये आपका एग्जाम्स के अंदर पूछा भी जाता है कि इसका मतलब आपका क्या होता है। तो याद रखिएगा पहले आपका एच जीरो हुआ है, फिर आपका क्या जीरो हुआ है, बी आपका जीरो हुआ है, ठीक है। तो ये आपका मिला क्या, हिस्टेरिसिस कर्व के बारे में। अब इसके अंदर शायद ये लेक्चर बहुत बड़ा हो गया है, तो इस लेक्चर के अंदर इतना ही, बाकी का आपका डिस्कस करेंगे इसी के रिगार्डिंग आपका नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.